Hey guys, welcome to channel A1 Academy, जहां आपको mht CET regarded हर एक न्यू अपडेट तथा ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। साथ में यहां पर आप सभी के एग्जाम होने से लेकर आप सभी के रिजल्ट आने के बाद जो कुछ एडमिशन प्रोसेस रहने वाला है वो सब कुछ आपको इसी चैनल के माध्यम से अलर्ट मिलता रहेगा। साथ में क्या कुछ प्रोसीजर रहने वाली है और आपको एक बेस्ट कॉलेज मिलने तक आपको यहाँ पर सपोर्ट रहने वाला है। मेक श्योर चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, आप सभी के लिए यानी कि गर्ल्स एंड बॉयज़ के लिए दोनों के लिए एक व्हाट्सअप ग्रुप बनाया गया है जो कि mht CET candidate 2024 और 25 के लिए है। जो भी प्रिपेयर कर रहा है वो ज़रूर यहाँ पर जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लीजिए। यस गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखी है। तो चलिए देख लेते हैं जो कि आप सभी का न्यू सिलेबस पैटर्न क्या कुछ रहने वाला है mht CET 2024 के लिए with PDF and officially बात कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि विदाउट प्रूफ यहाँ पर बात नहीं होती। सबसे पहले देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आया हूँ CET सेल 2024। सबसे पहले तो नीचे आपको आना है। मैंने जैसे कि प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि आपका रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा, वो भी वीडियो आप देख लीजिए। जैसे कि आप सभी को पता है आप सभी के डेट्स यहाँ पर रिलीज हुए और अभी अभी हाल फिलहाल में आप देख सकते हो यहाँ पर जो कि यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जैसे कि click here to view syllabus all courses के लिए यहाँ पर दे रखा है 2024 और 25 का। मैंने पीडीएफ डाउनलोड कर लिया है, मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है। मैंने पीडीएफ डाउनलोड किया है, आप भी इस तरह पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैं पीडीएफ ओपन करता हूँ और यहाँ पर आपको CET 2024 यानी कि mht CET 2024 का सिलेबस यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब क्या कुछ चेंजेस हुए हैं, साथ में यहाँ पर नीट और जेई की तरह आप सभी का जो सिलेबस है उसमें कुछ चेंजेस हुए क्या, और सिलेबस रिड्यूस होने के कितने चांसेस है और क्या न्यू पैटर्न रहने वाला है आप सभी के लिए। सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, मेक श्योर वीडियो लास्ट तक देखिएगा। mht CET 2024 the question will be based on the syllabus of State Council of Educational Research and Training Maharashtra, जो कि हर बार यही ओवरऑल uh, होता है। Approximately twenty percent weightage will be given standard 11 and then one eighty percent weightage आपका बारहवीं को है, यानी कि लगभग ट्वेंटी परसेंट का वेटेज ग्यारहवीं क्लास को और बारहवीं क्लास को एटी परसेंट का वेटेज है। अभी आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में होंगे, आपका बेस यानी कि आप सभी ने बोर्ड को अच्छी तरह से प्रिपेयर किया होगा या फिर कर रहे होंगे, वो अच्छी बात है, ठीक है। साथ में आपको mht CET को भूलना नहीं है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट यही गलती कर लेते हैं कि mht CET के ऊपर ध्यान ही नहीं देते। आपको mht CET का भी सिलेबस साथ में करना है। जिनमें देखिए, और हाँ, पी पी वाई क्यू को बहुत ही इंपॉर्टेंस देना है। There will be no negative marking, आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। However difficulty level will be at par with J double E and आप सभी का नीट नीट और जेई की तरह भी इस बार आप सभी का mht CET में कुछ यहाँ पर डिफिकल्टी देखने को मिलेंगी। एज पर जेई और नीट जैसे ही पेपर होता है उसमें जैसे डिफिकल्टी होती है उतनी ज़्यादा तो नहीं देखने को मिलेंगी, बट उससे मिलती जुलती यहाँ पर रहने वाले आप सभी की डिफिकल्टी mht CET पेपर में। तो गाइज डोंट वरी, आप अफ्रेड मत होइए क्योंकि A1Academy आपके साथ लास्ट टाइम तक रहने वाला है। और हाँ, आप सभी के लिए बहुत जल्दी सेशन आने वाले हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ हम लेने वाले हैं, जो कि एज इट इज़ आपको सेम पैटर्न के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। सो डोंट वरी। अब देखिए यहाँ पर बात करेंगे MHT-CET, जैसे कि आपको कुछ यहाँ पर subject, then one number of MCQ और उसके मार्क्स कितने हैं। अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट एप्लीकेशन फॉर्म भरते होंगे तो आप पीसीबी और पीसीएम दोनों का फॉर्म फिलअप कर दीजिए, ठीक है। आप पैसों की चिंता मत करिए क्योंकि अगर आप पैसे को देखेंगे तो ओवरऑल आपका मतलब कुछ यहाँ पर मैं बोलूँगा आपका बेनिफिट नहीं हो सकता। अगर आपको बेनिफिट चाहिए तो आप पीसीबी और पीसीएम दोनों ग्रुप के लिए फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। मैं जानता हूँ बहुत सारे स्टूडेंट को मैथ से डर लगता है और बहुत सारे स्टूडेंट का ओवरऑल बायोलॉजी बिल्कुल ग्रेट टाइप में हो जाता है प्रिपेयर। तो डोंट वरी, अगर आपका मैथ वीक है तो भी आप पीसीएम भर दीजिए क्योंकि एग्जाम पेपर में कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि निगेटिव मार्किंग आपका नहीं है। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं वो यानी कि बायोलॉजी का ज़्यादा प्रिपेयर करते हैं बट उनका पीसीएम में भी ज़्यादा मार्क्स आ जाता है। तो ये गलती मत करिएगा, दोनों फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन। तो आपको क्वेश्चन देखिए एंड मार्क्स देखिए, यहाँ पर बायोलॉजी को ज़्यादा वेटेज है, ठीक है। यानी कि लगभग ट्वेल्थ का एट्टी परसेंट यानी कि लगभग एट्टी मार्क्स का आपका यहाँ पर बायोलॉजी आ रहा है। और साथ में बात करूँ मैथमेटिक्स का, तो मैथमेटिक्स का आप देख सकते हो यहाँ पर आपको मार्क्स पर क्वेश्चन यहाँ पर दो है, ठीक है। एक मैथ का क्वेश्चन दो मार्क्स का है, तो आपको मैथ में ओवरऑल ज़्यादा रिस्क लेना नहीं पड़ेगा, ओनली आपको वही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेगा जो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर आता है, ठीक है। सो डोंट वरी, आप देख लीजिए एक बार यही पैटर्न रहने वाला है आपका सेम, जो कि एलेवंथ और ट्वेल्थ का। साथ में आपको एलेवंथ का कुछ सिलेबस दिया है, ठीक है, आप उतना ही करके जाइए। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं एलेवंथ का मतलब पूरा ओवरऑल हंड्रेड परसेंट syllabus कंप्लीट करते हैं, तो ऐसा नहीं करना, आपको सिलेबस ओनली इतना ही देखना है। देखिए आप देखिए यहाँ पर आपको एक्स यानी कि एक्स आई यानी कि एलेवंथ का यहाँ पर आपको सिलेबस दिया है, जो कि आपको physics, chemistry, then mathematics and biology चारों सब्जेक्ट का आपको यहाँ पर सिलेबस दिया है। उतने ही आपको यहाँ पर जो है लगभग नंबर ऑफ चैप्टर्स कर लेने हैं, ठीक है। उसमें से भी बहुत सारे जो ऐसे चैप्टर्स है जो ज़्यादा वेटेज का है, मैं वेटेज पर भी एक वीडियो लेकर आऊँगा कि एलेवेंथ में आपको कौन से टॉपिक करना है, वही आपको ओवरऑल यानी कि वेटेज के अनुसार आपको उसका ही प्रिपरेशन करना है। और बात करूँ एमसीक्यू की, तो प्रीवियस ईयर भी अगर आपने इस चैप्टर के लगा दिए तो आपको एलेवेंथ का ज़्यादा बिल्कुल ही टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, आपका सेम पैटर्न में क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। बायोलॉजी का भी वही है, ठीक है। तो बात करेंगे यहाँ पर ट्वेल्थ, जो कि आप अभी बोर्ड के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे या फिर आपने कर लिया होगा, तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की आ, का अगर आपका बेस पक्का हो तो भी आपका हो जाएगा। देन वन आपको ओनली फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के पी वाई क्यू लगाना है, जो कि आपने पी वाई क्यू लगाने के बाद आपको एक पैटर्न समझ में आता है और मॉक टेस्ट देने के बाद एनालिसिस करने के बाद भी आपका स्कोर बूस्टअप होता है।
सो डोंट वरी, आप ओनली पी वाई क्यू लगाइए। पी वाई क्यू लगाने के बाद भी आप एनालिसिस करते जाइए, जो भी मॉक आप देंगे पी वाई क्यू देंगे, एंड देन वन आपको पी वाई क्यू के तरह ही जैसे क्वेश्चन पैटर्न बन रहा है उसी टाइप के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके देखना है, ठीक है। सो आप यही स्ट्रेटजी अपनाइए। और हाँ, आपका स्कोर अभी अभी आप मॉक सॉल्व कर रहे होंगे तो आपका स्कोर ओवरऑल में बोल रहा हूँ यहाँ पर फुल मॉक, ठीक है, फुल मॉक में आपका कितना स्कोर बन रहा है या फिर आपने प्रीवियस ईयर सॉल्व किया होगा उसमें आपका कितना स्कोर आ रहा है, मुझे कमेंट ज़रूर करिए। आपका ड्रीम कॉलेज कौन सा है वह भी मुझे कमेंट ज़रूर करिए। तो चलिए, ये तो रहा आपका सभी का जो सिलेबस है M H T C T two thousand twenty four, जो कि लगभग ten sorry twenty percent eleven and eighty percent आपका ट्वेल्थ क्लास का रहने वाला है। मेक श्योर आप इसका स्क्रीनशॉट या फिर पीडीएफ में टेलीग्राम पे डाल दूंगा, व्हाट्सअप ग्रुप पे भी अवेलेबल है, तो उसे आप डाउनलोड करके कभी भी देख पाएंगे। So don't worry, all the best for your exam. और हाँ, आपको एग्जाम को फोड़ के आना है, ठीक है। और हाँ, अगर कोई ऑफिशियल mht cet के ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई भी अपडेट आ जाता है या फिर नोटिस जारी हो जाती है तो आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलने वाला है। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।